दोस्तों आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें साथी साथ मेरे वीडियो के अगले नोटिफिकेशन को पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें दोस्तों हमारा आज का विशे है रीती कालिन कवियों की महत्पून पंक्तियां जिसका पार्ट टू हम करेंगे चलिए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या 28 से तो दोस्तों हमारी पंक्ति है 28 देखते हैं धेल सो बनाए आए मेलत सभा के बीच लोगन कवित की वो खेल करी जान्यों है Most important पंक्ति दोस्तों किसकी है ये तो दोस्तों ठाकुर की पंक्ति है ठाकुर की पंक्ति है धेल सो बनाए आए मेलत सभा के बीच लोगन कवित की वो खेल करी जान्यों है तो दोस्तों ठाकुर की पंक्ति है most important पंक्ति पंक्ति संख्या 29 ध्यान दीजिए किसकी पंक्ति है दोस्तों तो दोस्तों ये बिहारी लाल की पंक्ति है ठीक है क्या है बत्रस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए सोह करई बोहन हसाई बोहन यानि ये जो आईब्रोज होती है वो ठीक है बोहन हसाई देन कहे नटी जाई देने के लिए कहते हैं तो नट जाती है यानि नकार देती है परिक्रिष्न की मुर्ली छिपाली है और वो देने से मना कर रही है कौन गोपियां ठीक है 35 संख्या 30 ध्यान दीजिए सगन कुझ छाया सुखद सीतल मंद समीर सगन कुझ छाया सुखद सीतल मंद समीर मन है जात अजव बहे वाजमुना के तीर तो ये पंक्ती किसकी है ये पंक्ती भी कवी बिहारी की है कवी बिहारी लान याद रखिए सगन कुझ छाया सुखद सीतल मंद समीर मन है जात अजव बहे वाजमुना के तीर यानि कि जमुना के किनारे बैट कर मन कैसा हो जाता है एकदम अलग यानि कि मंद समीर यानि पानी के बगल में ठीक है तो ये बात कहां की हो रही है जमुना के किनारे की बात हो रही है कि वहाँ पर बैठ कर किनारे पे कैसा मन कैसा हो जाता है मन खुशाल हो जाता है प्रसन हो जाता है ठीक है कुछ इस तरह का अर्थ है यहाँ पर सगन कुंज चाया सुखद सीतल मंद समीर ठीक है कितनी प्यारी पंक्ती है पंक्ती संख्या 31 ध्यान दीजिए जरा ये जो दोहा है ये कवी बिहारी ने जैपुर नरेश जैसिंग के उपर लिखा है ठीक है उनके शाशनकाल के दोरान जो व्यवस्था दी राज व्यवस्था कैसी थी भोग विलास में राजा लिप्त रहा करते दे तो उसी के संदर्ब में ठीक है तो ध्यान से सुनिए बहुत ही इंपॉर्टेंट दोहा है बिहार सुनिए पिर द्यान से नहीं पराग नहीं मदूर मदू नहीं विकास इहिकाल अली कली सोही बिंदियो आगे कौन हवाल आगे कौन हवाल तो किसका दोहा है ये तो कवीब बिहारी का दोहा है ठीक है ध्यान रखे कवीब बिहारी लाल नहीं पराग नहीं मदूर मदू नहीं विकास इहिकाल 35 संख्या 32 बैठी रही अती सगनवन पैठी सदन तन माहा देखी दुपहरी जेट की चाहों चेहती चाहों चेहती चाह ठीक है फिर से सुनिए बैठी रही अती सगनवन पैठी सदन तन माहा दुखी देखी दुपहरी जेट की जेट की दुपहरी यानिकी ये जून जुलाई का महीना ठीक चाहों चेहती चाह ठीक है चाहों चेहती चाह किसकी पंग्ती है ये कवी बिहारी लाल की पंग्ती है ठीक है दियान रखे ठोर-ठोर जौरत जपत भौर-भौर मधुंद यह पंक्ती किसकी है तो दोस्तों यह पंक्ती कवी बिहारी लाल की है कवी बिहारी लाल नाम याद रखिए फिर से सुनिए छकी रसाल सौरब सने मदुर माधवी गंद ठोन ठोर जोरत जपत भौर भौर मधु अंद तो दोस्तों कवी बिहारी लाल की पंक्ती है ठीक है पंक्ती संख्या चोंतेस ये किसकी पंक्ती है तो दोस्तों ये भी बिहारी की पंक्ती है कवी बिहारी लाल फिर से सुनिए रनित ब्रिंग घंटा वली जर्ती दान मदुनीर मंद मंद आवत चल्यव कुंजर कुंज समीर 35 अंख्या 35 ध्यान से सुनिए इत आवती चली जात उत इत आवती चली जात उत चली चह सातक हात यानि यह सातक हात यह किसकी पंक्ती है तो दोस्तों यह भी कभी बिहारी लाल की पंक्ती है यह गोपी के लिए कह रहे हैं रादा के लिए कि इदर आती है और उधर चली गया थिक ही तो एक तरह से विखारी की पंगती है, इतावती चली जात उत्झ चली जाथव। अगली पंक्ती है 36 वेद में बखानी तीन लोकन को ठुकरानी ये किसकी पंक्ती है तो दोस्तों ये सेना पती की पंक्ती है कभी सेना पती की पंक्ती है वेद में बखानी तीन लोकन को ठुकरानी ठीक है कुछ-कुछ ऐसा आर्थ है कि वेद में जिनका बखान हुआ है तीनों लोकों में उसी को ठुकराया गया है ठीक है कुछ-कुछ ऐसा आर्थ है तो सेना पती की पंक्ती है वेद में बखानी तीन लोकन को ठुकरानी ठीक है अगली पंक्ती है 37 ध्यान दीजिए बनन में बागन में बगरियो बसंत है ये किसकी पंक्ती है तो कभी सेनापती की पंक्ती है ठीक है फिर से सुनिए बनन में बागन में बगरियो बसंत है ठीक है अनुप्रास अलंकार है बनन में बागन में बगरियो बसंत है ये पंक्ती सेन पति की कवी सेन पति की पंक्ती अगली पंक्ती है 38 तेरे नैन मेरे मन के खिलोना है ठीक है अगली अगली पंगती है 49 ध्यान से सुनिए राम कैसो जस अध ऊरद गगन है राम कैसो जस यानी यस तो राम कैसो यानी कि राम के जैसा ठीके यस अधूरद गगन है तो ये पंक्ती किसकी है ये पंक्ती दोस्तो सेनापती सेनापती की पंक्ती है राम कैसो जस अधूरद गगन है ठीक है पंक्ती संख्या चालेस हैवई है ठीक है हवई है सो घरी भाग उगरी हवई है सो या फिर है है सो ठीक है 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 सो गरी भाग उगरी उगर निमीज की जैसे की हटाना किसी चीज को उगाड़ना ठीक है सामने लाना यानि जैसे परदा उगाड़ते हैं तो इस तरीके से ठीक है तो है है सो यानि सो यानि की जो ठीक है गरी भाग उगरी ठीक है और जो जो भी बचा हुआ है वे भाग क्या है उगरा हुआ है यानि की सामने है ठीक है ढका हुआ नहीं है तो यह घनानंद की पंक्ती है किसकी पंक्ती है यह घनानंद की पंक्ती है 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 सो गरी भाग उगरी ठीक है इंपोर्टेंट ज्यादा नहीं है अगली पंक्ती है 41 द्यान से सुनिए आनंद विधान आ गनानंद की पंक्ती है कौनसी आनंद विदान मुझसुक दानी दुखियान दई ठीक है प्रश्न पंक्ती संख्या 42 ठीक है पंक्ती है दोस्तों 42 काने परे बहुतायत में एक लैन की बेदन जानो कहां हो तुम यह किसकी पंक्ती है तो घनानंद की पंक्ती है अगली पंक्ती है 43 ध्यान दीजिए उजरनी बसी है हमारी आखियां देखऊ यह किसकी पंक्ती है तो यह घनानंद की पंक्ती है ठीक है क्या है उजरनी बसी है हमारी आखियां देखऊ ठेक है अगली पंक्ती है 44 ध्यान दीजिए अती सूधो इसने को मारग है जहां नेकू स्यानपक्न बाक्य नहीं जहां नेकू स्यानपन बाक्य नहीं यह कहते हैं कि जो इसने का प्रेमक का मारग है वो काफी सूधा है जहां पर इसूदा में सीधा सरल ठीक है यहां पर बिलकुल भी स्यानपन यानि कि चाला की बाकी नहीं रहती यानि कि प्रेम्ट का मार्क जो है वो बिलकुल सीधा होता है बिलकुल भी चाला की यहां पर नहीं देखी जाती ठीक है तो यह कह रहे हैं कि इसलिए सच्चा प्रे ओनानंद ने कहा है कि अती सूधों इसन्हें को मारग है जहां जहान नैकु नैकु यानी की फोड़ा भी ठीक है ये ब्रज-भाशा है नैकु यानी के जरा ठीक है जरा भी यहानपन नादा नहीं भाए नहीं ध्यान रख़े गनानंद की पंक्ती बहुत ही important पंक्ति है इसको तो आप याद कर ही लीजिए पंक्ति संख्या 45 ध्यान से सुनिए यहां साचे चले तजी आप नपव जिजकई कप्टी जे निसांक नहीं यहां साचे चले यह कहरें कि हम जो है न हम तो एकदम साचे चले हैं यानि सच्चे हैं तजी आपन पव और अपना तेरा तो हमने क्या है कि तजी दिया है यानि त्याग दिया है ठीक है जीजकई कप्टी कप्टी जो होते हैं वही जीजकते हैं जे निसांक नहीं ठीक है जे निसांक नहीं यानि कि इसका अर्थ थोड़ा से समझने में दिक्कत है तो जीजकई कप क्यa हैं कि हम सच्चे प्रेमी हैं तो तरफ लगाई लिगवे यहां पर गहां ज़य करेंड़ टिक गपते है दो कुछ इस आ रही हैं, मैं उस आधार पर आपको बता रही हैं. तो देखते हैं अगली पंक्तियां, पंक्ती संख्यश्य। लोग हैं लागी कवित बनावत, मोहित व रबान जो हें जो, लोग हैं, वो कविता बनाने में ही लगे रहते हैं, सारा दिनूट है। लेकिन मुझे तो मेरी कवीता ही बनाती है, कितनी प्यारी पंक्ती कहिए गनानंद ने अपने संदर्थ में, फिर से सुनिए, लोग है लागी कवित बनावत, मोही तो मोरे, कवित बनावत, ठीक है, तो गनानंद की है और बेहद इंपोर्टेंट पंक्ती है दोस्तों, इसको तो आप याद कर ही लीजिए, जब भी गनानंद की बात आती है, तो ये पंक्तियां तो सबसे पहले आती है, ठीक है, पंक्ती संख्या 47, ध्यान से सुनिए, यानि गनानंद की कविताएं वही समझ सकता है, जिसने अपनी रिदे से, अपनी आखों से, ठीक है, इसने की प्रेम की पीड़ा को समझा है, मैसूस किया है, ठीक है, वही केवल गनानंद की पीड़ा को भी समझ सकता है, तो ध्यान से समझेए, समुझाई कवीता घनानंद की, ये आखिन ने की पीर तकी, तो किसकी पंक्ती है, घनानंद की पंक्ती है, याद रखिए, अगली पंक्ती है, अर्तालेस, बिचुरे मिलई मीन पतंग दसा, कहां मो जिये, गती को परसे, ठीक है, जैसे बिचुरे मिलई मीन पतंग दसा, मीन पतंग यानि कि मचली जैसे पानी से बिचड़ कर, जब पानी में वापिस उसे मिला जाता है, तो उसकी तडब जैसे कम होती है, या फिर पानी के बिना जो मचली तडबती है, कुछ गनानंद की प्रेम की पीड़ा भी इस रिद्दे की पीडे उस मचली के समान है जो की पानी से अलग हो जाती है । तो मैं kैसा जीवना हूं मैं जीवनी नहीं झी रहा हूँ चीक मैं छीक गंइननद की पंग्ठी दोस्तों पंक्ति संख्या उनन्चास मोही तुम एक, तुम है मोसम अनेक आही, कहा कचू चंधई, चकोरन की कमी है ये किसकी पंक्ती है? तो दोस्तो घनानंद की ठनानंद की पंक्ती है, मोही तुम एक, तुम है मोसम अनेक आही कहा कचू चंधई, चकोरन की कमी है ठीके, याद रख्ये पंक्ति संख्या पचास कंत रमय उर अंतर में, सुलई नहीं क्यों सुक्रासि निरंतर कंत रमे उर अंतर में जो कंत हैं यानि की इनकी प्रेमिका हैं वो उर में यानि की हृदे के अंतर में वास करती हैं ठीक है सुलाई नहीं क्यों सुखरासी निरंतर तो ये पंक्ती किसकी है ये पंक्ती भी घनानंद की है कंत रमे उर अंतर में सुलई नहीं क्यों सुख रासी निरंतर गनानंद की पंक्ती है ठीक है याद रखिए पंक्ती संख्या 51 दे दही ना रही सुधी गेह की भली हूँ नेह को नाम न लीजे नाम न लीजई गनानंद की पंक्ती है दोस्तों द्यान से सुनिएगा देहे दही ना रही सुधी गेह की यानि देहे भी त्याग दी एक तरह से और ना तो मुझे अपने गेहे की यानि की ना तो देहे का ही ख्याल है ना ही घर का ख्याल है गेहे का यानि घर का ही सुधी सुधी मीज ख्याल द्यान ठीक है तो देहे दही ना रही सुधी गेहे की भ की बूलि हुने को मैं तो अब अपने को ही भूल चुका हूं अब उसका नाम मत लीजिए या नि कि सब कुछ भूल चुका हूं मै तो मैं तो आपने में प्रेम को भी भूल चुका हूं उस तारा का अर्थ है Knowing गनानंद का कि मेरी ये दशा है अब मैं क्या बताऊं कि मैं किस पीड़ा से गुजर रहा हूं ठीक है ये घनानंद की पंक्ती है देह दही ना रही सुधी गे की भूली हुनेह को नाम ना ली जई ठीक है पंक्ती संख्या बावन और इस वीडियो की अंतिम पंक्ती ठीक है भा फिर से सुनिये, भाषा पर अचूक अधिकार जैसा इन का था, वैसा और किसी कवी का नहीं। तो दोस्तों, गनानंद के विशे में यह पंक्ती आचारे रामचंद्र शुक लिकी है। किसकी आचारे रामचंद्र शुक्ल की क्या है पंक्ती एक बार और सुन लीजिए भाशा पर अचूक अधिकार जैसा इनका था वैसा और किसी कवी का नहीं ठीक है यह बहुत बड़ी बात है ठीक है तो भाशा के संदर्म में है और बहुत ही इंपोर्टेंट है और गनानंद क यह लिए है और किसकी पंगती है रामचंद्र शुक्ल की पंगती है ठीक है दोस्तों तो दोस्तों हमारा आज का वीडियो यहीं समात्त होता है ठैंक्स फॉर वाचिंग अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें शेर करें मेरे चानल को सब्सक